Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करने वाली हूँ बच्चों से रिलेटेड दो बहुत ही प्यारे प्यारे से आइडिया। तो ये देखिए, मैंने पुरानी पजामी ली है, इसको मैंने एक पैर ले लिया है पुरानी पजामी का, सलवार थी ये, और इसका एक पैर लेने के बाद में चालर इसको फोल्ड करके रख लिया है। इसकी जो लंबाई मैं लेने वाली हूँ वो सत्रह इंच की इस तरीके से लगा ली है यहाँ से। तो देखिए, इसका निशान मैंने बराबर लगा लिया है सत्रह सत्रह इंच का, और इस तरीके से हम सीधी लाइन ड्रॉ यहाँ से कर देंगे। जो एक्स्ट्रा हिस्सा है उसको हम कट कर देंगे। अब यहाँ से मैं निशान लगाऊंगी आठ इंच करीब का। तो देखिए, ये निशान मैंने लगा दिया यहाँ से आठ इंच का, और जो निशान लगाया है हम वहाँ से एक और निशान लगाएंगे दो इंच का। दो इंच का निशान लगाने के बाद में ऊपर जो कमर है वहाँ से मैं सात इंच का निशान लगाऊंगी, और नीचे से भी आपको सात इंच का ही निशान लगा देना है। ये सीधा लाइन कर देनी है और इस तरीके से मिला देना है इस लाइन से लाइन को, और यहाँ पे आपको राउंड शेप दे देना है हल्का सा। और यहाँ पे देखिए, जितनी चौड़ाई रखनी है आपको उतनी चौड़ाई रखने के बाद में तो मैंने पाँच इंच की चौड़ाई रखी है पैर के नीचे की, और इस तरीके से आपको हल्का सा राउंड शेप देते हुए इसको मिला देना है नीचे तक। अब जो हमने निशान वगैरह लगाए हैं वहीं से हमें इसको कट कर देना है। तो देखिए, मैंने बराबर कट कर दिया है। तो ये नेट वाली पजामी है, ऊपर जो फ्लावर फ्लावर आपको दिख रहा है ये नेट है। अब ये देखिए, दोनों पैरों को मैंने अलग अलग कट कर लिया है। अब चलिए हम इसको साइड में कर देते हैं। तो इसके लिए मैंने पहले पट्टियां कट कर ली हैं। तो देखिए, पट्टियों को सबसे पहले मैं जॉइंट कर लेती हूँ, क्योंकि इसमें हम नीचे इलास्टिक वगैरह लगाएंगे और ऊपर जो कमर वाली पट्टी है उसको भी हम अलग से लगाएंगे। अब सबसे पहले मैंने पैर का जो नीचे वाला हिस्सा है वो ले लिया है। अब इसको हम इस तरीके से रखेंगे उल-, सीधी साइड से, और उल्टी साइड में हम इसको सिलाई लगाएंगे। तो ये मैं पट्टी डबल रख रही हूँ इस तरीके से। <clears throat> तो दोनों पैरों में इस तरीके से मैंने सीधी पट-, तरफ पट्टी को रखते हुए सिलाई लगा दी है, और उल्टी तरफ आप आपको पीछे की तरफ फोल्ड करते हुए नीचे किनारे किनारे आपको सिलाई लगा देनी है इस तरीके से। तो दोनों पैरों पर मैं इसी तरीके से सिलाई लगा दूंगी और फिर ऊपर से एक और सिलाई लगा देनी है आपको। बीच का जो हिस्सा है वो आपको रखना है, क्योंकि हम इसमें बीच में इलास्टिक डालेंगे इसीलिए। तो देखिए, दोनों में ही हमने इस तरीके से सिलाई लगा दी है। अब ऊपर वाले हिस्से को हम पहले सेट कर लेते हैं, क्योंकि इसमें नेट लगी हुई है उसको। अब देखिए, इसको हमने सेट कर लिया है। दूसरे वाले पैर वाले हिस्से को भी हम ऊपर से रखेंगे और यहाँ से दोनों ही हिस्सों को हम जो ऊपर वाला आगे और पीछे वाला हिस्सा है उसको हम जॉइंट कर देंगे पहले। तो देखिए, इस तरीके से मैं इसको जॉइंट कर दूंगी और इसी तरीके से दूसरे वाले हिस्से को भी जॉइंट कर देना है और फिर ऊपर से एक एक सिलाई और आपको लगा देनी है इसको दबाते हुए अच्छी तरीके से फिनिशिंग के लिए।
तो ये मैंने दोनों तरफ़ से सिलाई लगा दी है। अब ये हमारा देखिए कुछ इस तरीके से पजामी हो चुकी है। अब देखिए अब इसको हम देखिए ऊपर वाला है जो हिस्सा है कमर वाला, उस पर हम इलास्टिक अलग से पट्टी लगाएँगे इलास्टिक के लिए। तो सबसे पहले मैंने किनारी को से उसको सिल दिया है इस तरीके से और इसको हम सिंगल रखते हुए पीछे की साइड से तो पट्टी को मैं उल्टी साइड से रखते हुए ऊपर से सिलाई लगा रही हूँ सीधी साइड से। तो देखिए पूरी कमर पर इसी तरीके से आपको सिलाई लगा देनी है। तो ये मैंने पूरे कमर पर इस तरीके से सिलाई लगा दी है। अब आपको जो एक्स्ट्रा पट्टी है वो कट कर देनी है और देखिए आगे की हिस्से में मैं इसको सेट करते हुए आगे के हिस्से में सिलाई लगाते हुए सेट कर दूँगी पट्टी को और ये हमारी इलास्टिक वाली पट्टी बन लग के रेडी हो जाएगी। यहाँ पे हम इलास्टिक डालेंगे अभी। और चलिए नीचे के पैर के लिए हम इलास्टिक पहले कट कर लेते हैं। तो देखिए मैंने इसकी जो कमर की इलास्टिक है वो सत्रह इंच की ली है और जो पैर वाली है वो सात इंच की ली है। आप अपने बच्चे के अकॉर्डिंग ले लेना, नाप के टाइट नहीं होनी चाहिए, नहीं तो टाइट हो जाएगी पैर की इलास्टिक तो गड़ेगी, बच्चे के पैर में दिक्कत होगी, इसीलिए आपको थोड़ा सा लूज हल्का सा मतलब बिल्कुल फिक्स लेनी है और सिलाई के लिए अलग से लेनी है। अब देखिए जो नीचे वाला पैर वाला हिस्सा वहाँ पे मैंने इलास्टिक को डाल दिया। यहाँ से देखिए इस तरीके से पकड़ते हुए मैं इसमें सिलाई लगा दूँगी पूरे में। तो देखिए साथ में इलास्टिक के ऊपर से भी आपको सिलाई लगाते हुए पूरे पजामे में नीचे की साइड से लेते हुए सिलाई लगा देनी है। इसी तरीके से आपको दूसरी साइड में भी इलास्टिक को डाल देना है। तो ये देखिए मैंने दूसरी साइड में भी इलास्टिक को डाल दिया है इस तरीके से और सिलाई आपको लगा देनी है दूसरी साइड से भी। तो ये हमारी पजामी बन के रेडी हो चुकी है। तो गाइज़ कैसी लगी ये हमारी पजामी, ये आइडिया कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए दूसरा आइडिया भी आप लोग के साथ शेयर करते हैं। तो ये मैंने लिया है पुराना सूट जो कि मेरे पास वेस्ट पड़ा हुआ था। अब इसको हम इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए पकड़ लेंगे, अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से पहले मैंने साइड की सिलाई जो लगी हुई थी उसको मैंने निकाल दिया और इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए इसको रख दिया। अब मैंने बच्चे की एक फ़्रॉक ले ली है अपने बच्चे के अकॉर्डिंग। अब आप अपने बच्चे के अकॉर्डिंग टॉप बनाना चाहो तो टॉप बना सकते हो, फ्रॉक बनाना चाहो तो फ्रॉक भी बना सकते हो, पजामी वगैरह भी इसमें से बन सकती है, स्कर्ट भी बन सकती है। तो इसमें से जो भी आप बनाना चाहो वो आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हो। अब देखिए साइड से थोड़ा सा एक एक इंच का एक्स्ट्रा छोड़ते हुए मैंने इस तरीके से निशान लगाया है। ऊपर से देखिए बराबर निशान थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऊपर से लेते हुए निशान लगाया है और साइड का ये निशान लगा दिया है बराबर। यहाँ से देखिए ये मैंने निशान सारे लगा दिए हैं। साइड से मैंने एक्स्ट्रा इसीलिए लिया है क्योंकि इसमें सिलाई में चला जाएगा। ये मैंने आर्मोल वाला निशान लगाया है कि यहाँ तक हमारा आर्मोल आ जाएगा। यहाँ से मैंने गले का निशान लगा दिया ये और ये देखिए शोल्डर का निशान लगा दिया। तो इस तरीके से हमने ये निशान इसमें लगा दिए हैं और देखिए ये मैं सारे निशान लगा के सेट कर देती हूँ।
तो शोल्डर आपको जितना चौड़ा रखना है उतना चौड़ा आप रख सकते हो। अब इसको जो हमने निशान लगाए हैं तो ये बिल्कुल भी मैंने नापा नहीं है, बिल्कुल भी इंची टेप हाथ में भी नहीं लिया है। ऐसे ही निशान लगा लिए हैं सारे, आपको भी ऐसे ही लगा लेनी है। तो ये हमारी फ्रॉक की कटिंग हो चुकी है। अब चलिए इसकी सिलाई वगैरह कर लेते हैं। अब हम आ गए हैं अपनी मशीन पर। तो इसके सबसे पहले हम शोल्डरों को जॉइंट कर लेंगे। देखिए आगे और पीछे वाला हिस्सा आपको उल्टा रख लेना है पहले। अब इसके शोल्डरों पे आपको सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इस तरीके से सिलाई लगा दी है। अब इसकी जो आर्म होल है, जो आर्म होल होता है वो आपको फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है ऐसे ही। तो ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए सिंपल सिलाई लगा दी। अगर आप ऊपर से पट्टी लगाना चाहो तो पट्टी भी लगा सकती हो। तो मैंने दोनों आर्म होलों पर सिलाई लगा दी है। अब हम गले की पट्टी को भी सेट कर लेंगे। तो गले के लिए मैंने उरेबी पट्टी कट कर ली है। अब देखिए गले पर मैं इसको इस तरीके से आगे के हिस्से से लगाना स्टार्ट करूँगी और थोड़ा सा फोल्ड करके पाइप पिन वाली पट्टी को आपको थोड़ा सा फोल्ड करके लगाना स्टार्ट करना है किनारी से। अब इसी तरीके से आपको पूरे में हल्का सा पाइपिंग को खींचते हुए पूरे गले पर सेट कर देना है, सिलाई लगा देनी है। तो ये मैंने चारों तरफ इस तरीके से पूरे गले पर सिलाई लगा दी है। अब इसको हम सीधा जो भी एक्स्ट्रा पट्टी है उसको हम कट कर देंगे और आगे की साइड में फोल्ड करते हुए, मतलब कि जो उल्टी साइड में फोल्ड करते हुए इसको हम सिल देंगे। तो देखिए इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे और पूरे गले पे इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। तो चलिए ये सिलाई भी हम लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा ली है। अब चलिए बाकी का काम भी कर लेते हैं। अब इसमें हम लगाएंगे फिटिंग। तो पहले मैं एक तरफ फिटिंग लगा लूँगी। तो आपको इस तरीके से इसको पकड़ना है, शोल्डर से शोल्डर मिलाते हुए अच्छी तरीके से साइड की फिटिंग को आपको पकड़ना है। जितना आपने मार्जिन छोड़ा हुआ है उतना आपको मार्जिन, और बच्चे की जो फ्रॉक वगैरह होते हैं उनको तो आपको लूज रखना होता है, ये तो आपको पता ही होगा क्योंकि बच्चों को फिटिंग के कपड़े ढंग से आ नहीं पाएंगे <laughs> तो थोड़ा सा लूज ही रखना पड़ता है हमेशा। तो देखिए एक साइड से मैंने इसमें फिटिंग लगा दी है। अब एक, अब मैंने एक पट्टी ली है तीन इंच चौड़ी। अब इसको मैंने इस तरीके से किनारी किनारी सिल लेना है। तो मैं इसको किनारी किनारी से सिल लूँगी। तो देखिए मैंने एक पट्टी को सिल दिया है। अब जो नीचे वाला हिस्सा है फ्रॉक का, जो किनारी वाला, वहाँ पे इस पट्टी को हम लगाएंगे। तो हल्का हल्का सा मैं फ्रिल डालते हुए लगाऊंगी। आपको पट्टी के अपने कपड़े के अकॉर्डिंग फ्रिल इसमें डालनी है। ज़्यादा है तो ज़्यादा फ्रिल डाल सकते हो, कम है तो कम फ्रिल भी डाल सकते हो।
तो इसको मैं इसी तरीके से पूरे में फ्रिल लगाते हुए थोड़ी थोड़ी दूरी पर, तो मैं ज़्यादा दूरी पर फ्रिल नहीं लगा रही हूँ, थोड़ा सा पास पास ही लगा रही हूँ, करीब एक एक इंच की दूरी पर। अब मैंने पूरे में फ्रिल लगा दी है। अब ऊपर से एक सिलाई और लगा देती हूँ ताकि नीचे से धागा वगैरह ना निकले ज़्यादा। अब जो एक साइड की जो फिटिंग बची हुई थी उधर भी आपको फिटिंग लगा देनी है। तो चलिए साइड की फिटिंग को भी लगा देते हैं। ये हमारी फिटिंग लग के रेडी हो चुकी है और देखिए कितनी प्यारी सी फ्रॉक बन के रेडी हुई है। और गाइस कैसे लगी आप लोगों को हमारे ये दोनों आइडिया कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.